नमस्कार स्वागत है आप सभी का UPSC PET 2023 से दो बिग्यापन जारी हुए हैं इसके पहले वी एक बिग्यापन आच चुका है ऐरवेदिक फार्मासिष्ट के लिए अब यहाँ पर दो नोटिफिकेशन आप सभी को और देखने को मिलेंगे यहाँ पर विस्तार से बताएंगे इ AIA, AGTA का है, ASO का है वह अन्य विग्यापन देखने को मिलेंगे सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे सहायक लेखाकार वा लेखा परिक्षक 1828 पदो पर यह नोटिफिकेशन आया है 20 फरवरी से आनलाइन आविदन स्टार्ट होंगे 11 मार्च लास्ट डेट होगी और 18 मार्च सुलक समय वजन और संसोदन की लास्ट डेट होगी पी इती 2023 की आधार पर आप आविदन कर पहेंगे कुछ चीज़ें देखेंगे यहाँ पर दोनों ही नोटिफिकेशन में कामन होंगे जैसे आरक्षर संबंदी प्रावधान, एज लिमिट दोनों में ही आपको सेम देखन को मिलेगा साइक लेखा वा लेखा कार वाले में पहले वाले नोटिफिकेशन में अगर आप देखेंगे जिस तरह से सारी चीज़ें आपको देखने को मिली है तो उसी तरह से इस विग्यापन में भी रहने वाला है दिक्कत की वर उन विग्यापनों में होगी जहां पर ज चीए बिग्यापित पत के लिए क्यावल एक आवेदन करना है आवेदन संबंदी आवेदन कैसे करना है उसको लेकर कि यहाँ पर इंस्ट्रेक्शन दिये गए है 25 रुपे फीज सभी के लिए रहेगा और P.E.T. 2023 के आधार पर साउट लिष्टिंग होगी मुख्य परिष्चा के लिए अब भेरती साउट लिष्ट होंगे संसोधन में क्या क्या कर पाएंगे उसको लेकर कि यहाँ पर दिया गया है पदों का विब्रण सबसे पहले हैं आपर चैट वर्टिकल उर्धोधर में देख लीजिए टोटल यहाँ पर पद है अठारा सो अठाइस सहायक लेखा कार सामान चैन में आप यहाँ पर देख सकते हैं पदों की संक्या केटिगरी वाइज इसी तरह से ग्रेट पर अगर आप देखेंगे लेबल 5 में है यानि नियुन्तम 29,200 से लेकर कि 92,93 बेसिक पर 12,300 तक इसी तरह से लेखा परिक्षे के लिए भी सेम ग्रेट पे है और पदों का देख लेखेंगे बिबलड आप केटिगरी वाइज आना रक्षित ST, ST, OVC, EWS यह तो होगे आपका आंतरिक लेखाव में लेखा परिक्षे के निदे साले की तरफ से इसी तरह से बिदिक सिवा प्रादिकरण में सहाइक लेखाकार और सहाइक लेखाकार विसेश हैन आंतरिक लेखा हम लेखा प्रेशिक निदे साले में तो इनके लिए हमाँ पर पदों का विब्रड है सहाएक लेखा कर बिदिक सिवावाले में किवल एक पद है और अगर आप सहाएक लेखा कर विसेश चैन में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर अनारक्षित की एक भी सीट नहीं है यसी के लिए 399 सीट है यस्टी के लिए 38 ओबीसी के लिए 513 और EWS के लिए कोई सीट नहीं है टोटल 950 पद तो जिस तरह से अधियाचन आया होगा आयोग के पास उसी तरह से यहाँ पर विग्यापन जारी किया गया और इसके आगे आप यहाँ पर चैति जारक्षर के अंतरगत सीटे देख लीजिएगा सुतनता संग्राम सेनानी द्रिष्टी हिंता में भी सीटे हैं बदिर और सरवड सकती में हराज इसमें कोई सीट नहीं है इसी तरह से भूत पुर्वर सैनिक में सीट है महिलाओं के लिए भी सीटे हैं चैतिज आरक्षर के अंतरगत आरक्षर संबंदी परातान केवल उत्तरपदेश के मूल निवासियों को ही आरक्षर का लाब मिलता है कोई भी भरती होगी एक बार आप सभी नोटिफिकेशन विस्ताज जरूर देख लिएगा आविदन करने से पहले और महिला भरती जो बिभाईत होंगी तो आपके लिए जाती प्रमाणपतर पिता पक्षी सही मानने होगा EWS में कोई दिक्कत नहीं होती है अगर आरता देखेंगे तो कामर्स में असनातक की उपादी होना चाहिए या फिर किसी मानता प्राफ्त विश्य विद्यालत वसंस्तान से एकाउंट टेंसी में असनात कोतर डिप्लोमा होना चाहिए और साथ में O-Label डिप्लोमा भी चाहिए अधिमानी में अगर है तो ठीक है नहीं तो कोई बात नहीं होने पर प्रिफरेंस मिलता है चैन का अधार अगर आप देखेंगे तो लिकित परिक्षा होगी लिकित परिक्षा योजना और पार्टिक्रम यह बाद में इसके लिए नोटिस आएगी सूसना आएगी आगे सार्ट लिस्टिंग को लेकर के वह अधर चीजें यहां पर दी गई है अरता को लेकर के या फिर आपके जो डॉकुमेंट्स हैं और कोई भी ऐसा अब्मेरती नहीं होने चाहिए जिनके एक से अधिक अगर पुरु सब्मेरती तो एक से धिक जिवित पत्त नहीं होना चाहिए और जो भी आप डेटेल्स बरें सही से बरें अज़ए यहां पर मापी चाहेंगे आप सबी से लिखित परिक्षा की परिक्षा योजना और पार्टिकरम दिया गया है लिखित परिक्षा की तिति जो है यह अलग से बताया जाएगा बाद में नोटिस की माधिम से तो यहाँ पर आप से भी देख सकते हैं परिक्षा योजना 100 question 100 number का 2 गंडे का paper होगा 1 fourth की negative marking रहेगी और किस प्रकास यह प्रश्णों का divideration किया गया आप इसको देख लीजेगा किस section में कितने प्रश्ण पूछे जाएंगे computer जबी प्रश्ण रहेंगे 15 और यूपी इस पेसल से भी 20 प्रश्ण रहेंगे बाकि नीचे बिस्तार से भी syllabus दिया गया है तो बिल्कुल तैयारी आप से भी start कर दीजिए और जब से आवेदन इस्टार्ट हो तो फिर आप आवेदन कर लिजिएगा अब अगर आपके मन में कोई भी डाउड हो तो आप कमेंट करके पूश सकते हैं ये प्रमान पत्र का प्रारूपे किस प्रारूपे प्रमान पत्र आपका रहना चाहिए SC, ST, EWS, OBC या पर छेते जारक्षण के अंतरगत और यहां पर एक विज्यापन और जारी हुआ है 15 फरावरी से आवेदन श्टार्ट होंगे 6 मार्च लास्ट डेट और 13 मार्च संसोधन और सुल्क समयोजिंग की लास्ट डेट होगी यहां पर भी PET 2030 के आदार पर आवेदन कर पाएंगे साट लिष्टिंग PET 2030 के स्कूर कार्ट के आदार पर होगा और दोनों जो भी बताएं भरती की नूटिपिकेशन उसके लिए भी PET में सुने या उसके नीचे अंक नहीं रहना चाहिए साट लिष्टिंग के लिए इसमें टोटल यहां पर 200 पद हैं एक सुनननावे पद साहय के श्टोर कीपर वह साहय ग्रेट 3 के लिए सिचायम जल संसाधन भी भाग में और एक पद है पुलिस आवास नेकर लिम्टिड साहय ग्रेट 3 के लिए टोटल 200 पद यहां पर हैं बाकि यहां पर आवेदन की प्रकिरिया इडबली यस का सेटिपिकेट आदी को लेकर के चीज़ी दी गहीं इसको आवेदन से जरूर पढ़ लिजीगा एक बार आवेदन करने से पहले पहले और जो भी आपके पास अरता समंदी या जो भी डॉकुमेंट सोने चाहिए सबी के जबी फार्म आवेदन की लाश डेट से पहले का होना चाहिए फिर कैसे आपको फार्म बनना है उसको लेकर के फीस पेमेंट पचीस रुपे फीस लगेंगे और सौट लिस्टिंग के बारे में दिया गया जो आलेडी आप सभी को बता चुके है फार्म बनने के बाद प्रिंटाउट आप सभी को ले लेना है संसोधन में क्या क्या है संसोधन आप सभी कर सकते हैं तो यहाँ पर कोशिस यह करना कि कोई भी गलती न हो 36 रक्षिट के अंतरगत क्या प्राउधान है पदों का भीवड़ है यहाँ पर देख लेते हैं और दौतर रौट छेटिज में अगर आप देखेंगे तो सिचायम जल संसादन विभाग में सहायक इस्टोर कीपर के लिए टोटल एक सु निनन्यान में पद है और पुलिस आवास निकम लिम्टेट में सहायक ग्रेट 3 के लिए खेवल एक पोश्ट है और यह पोश्ट अनारक्षित की है इसी तरह से चेटेज आरक्षित में सीटो का यहाँ पर बटवारा देख लिए आप सभी आरक्षर समन्ती प्रावधान केवल उत्रपदेश की मूल निवासियों को यह आरक्षर का लाब मिलेगा EWS 1 अप्रेल 2023 की बात का होना चाहिए और फार्मावदन की लाश्ट डेट से पहले का होना चाहिए आठ लाग से ज़्यादा आया ना हो इसी तरह से चैते जारक्षर में बिभाईत महिलाओं के लिए जाती प्रमाण पत्र पिता पक्षी सही निर्गत मानने किया जाएगा अगर यहाँ पर इलिजबिल्टी आप देखेंगे तो इंटरमेडियर्ट या कोई समकक्ष उसके है और साथ में हिंदी और इंग्लिस में टाइपिंग हिंदी में 25 सब्द परती मिनट और अंग्रेजी में 30 सब्द परती मिनट ने उन्तं गती सहाएग एश्टर कीपर के लिए और सहाय ग्रेट तिंग लिए जहाँ पर केवल एक पद है तो यहाँ पर भी इंटर्मिडिट या पर इसके समकक्ष और साथ में हिंदी और अंग्रेजी में टाइपिंग 25 और 30 आयो सीमा दिखें दोनों में 1840 है मिनमम 18 और अधिकतम 40 है इससे अधिक नहीं होना चाहिए दोनों ही भरतियों में यहाँ पर भी और वहाँ पर भी चैयन का आदार यहाँ पर वही है कि PET 2023 के स्कूरकार्ट के आदार पर मुख्य परिक्षा के लिए बेरती साथ लिश्ट होंगे पंदर गुनावला नियम है आगे लिकित परिक्षा होगी और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिकित परिक्षा की परिक्षा यहाँ परिक्षा तिति के संब्द में यह था समय प्रितक से सूचित किया जाएगा तो यहाँ पर नहीं है फिलाल में सेलेबस और परिक् करतियों के लिए कि अगर पहले से आप कारत होंगे सरकारी भीभाग में तो आपको अनोसी भी देना होता है कि अगर जो भी डिटेल भरें आप बिल्कुछ सही डिटेल भरें फॉर्म में ताकि बाद में कोई दिक्कत आपको नहोगा नेचे यहां पर प्रारूप भी दिया गया है जो डोकुमेंट्स आप से मांगे जाएंगे कास्ट समंधियाने आरक्षर के लिए या फिर EWS के लिए या डोमेशाहिल के लिए जिनको आरक्षर का लाप चाहिए होता है डोमेशाहिल उने को देना अनिवार होता है अगर आपके मन में इन दोनों ही भरतियों से रिलेटिट आपके मन में कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूर सकते हैं वीडियो को आप सभी प्लीज लाइक करके सेर कर दीजिए धन्यवाद